तो चलिए शुरुआत करते हैं logarithmic and exponential functions की सबसे पहरे log के बारे में जानते हैं कि आखिरकार log हम लोग पढ़ते क्यों है और log होता क्या है तेखिर log एक तरीका होता है किसी भी information को जो की exponential form में given है उसको represent करने का अब यह तरीका कैसा होता है जैसे मालीजी हमने कह दिया कि let आपके पास कोई एक expression given है let b to power c is equal to a हमें यह दिया हुआ है कि किसी number का power हमने c कर दिया तो हमें एक another number मिल रहा है आते है लॉग एक तीनों यहां पर number है अब इस information को हम दूसरे फार्म में कैसे लिख सकता है दो log भी उसमें से एक तरीका होता है जिसमें हम exponential form को दूसरे form में लिखते है जिसको कि हम logarتمic form बोलते है अब c लॉग के form में कैसे लिखा जाता है आप इसी information को log के form में लिख सकते हैं आप बोलेंगे कि log A base B is equals to C अब देखिए इसको पढ़ने का तरीका क्या आप इसको पढ़ेंगे log A base B is equals to C और यह जो होता है यह equivalent होता है किसके इस information के B to power C is equals to A के दोनों का मतलब एक ही होता है अब देखिए यहाँ पर जो terms है different उसका मतलब समझ जाए कौन सा terms क्या represent करता है यह जो आपको B दिख रहा है इसको बोलते हैं हम लोग base of log यह log का base होता है जो आपको यहाँ पर A दिख रहा है इसको हम बोलते है argument यह आपको हो गया argument और साथ ही साथ यह जो C आपकी दिख रही है this is value of log यानि कि जब log की value हमने calculate की वो चीज निकली किए value of log तो यह लिखने का एक तरीका हो गया log of A base B is equal to C और इसी को हमने exponent form में लिखा B to the power C is equal to A अब यहाँ पर जो condition है log define होने के लिए क्या क्या condition होनी चाहिए अब यहाँ पर जो condition है वो आप बोलेंगे कि A और B यह जो दोनों के दोनों है A and B दोनों positive होने चाहिए greater than 0 होने चाहिए साथ ही साथ जो base है B should not be equals to 1 base की value एक के बराबर नहीं होनी चाहिए आपके दिमाग में आ रहा हो कि ऐसा क्यों होता है तो देखें यह सब mathematics में logarithme अगर आप लोग को mathematics पढ़नी पढ़ी जो लोग maths वाल है उसमें log में आपको detail में बताया जागा कि base को हम लोग एक के बराबर क्यों नहीं लेते है और 1 और 2 इन दोनों की value positive क्यों ली जाती है फिलाल हमें पर सिर्फ इसका practical applications और question में कैसे इस्तेमाल करना log को सिर्फ हमें यह सीखना है आगे हम लोग देखेंगे यह A, B greater than 0 both should be positive and B should not be equals to 1 लोग के define होने के लिए अब कुछ-कुछ और बातें जो इसके regarding हमें जाननी चाहिए जैसे अब देखेंगे वहाँ पर हमने कुछ-कुछ examples ले रखे है examples में हमने conversion लिख रखा यानि कि यह जो log के form में आपको information given है इसको हम कैसे exponent के form में लिखेंगे तो देखें log actual में होता क्या है इसका एक दूसरा पहलो अगर हम देखें समस्थने के point review से तो जैसे हमने अगर यहाँ पर लिख दिया कि log कुछ भी हमने लिख दिया suppose कर यह हमने लिख दिया log x base y यह equals to किसके बराबर होगा तो आप बोलेंगे log x base y वो उस नमबर के बराबर होगा actual में यह जो पूरा का पूरा term है log x base y यह एक नमबर को represent करता है यानि कि वो ऐसा नमबर है जिस नमबर को अगर y के पावर में रख दिया जाए तो हमें यह argument की value मिल जाएगी समझ मैं तो हमने बोल दिया ठीक है यह जो log x base y है इसकी value एक particular नमबर के बराबर है उस नमबर को हमने कह दिया z अब उस z की खासियत क्या होगी तो आप बोलेंगे कि यह जो z होगा इस z को अगर हम इस base के पावर में कर दें तो हमें यह x मिल जाएगा तो चलिए करते हैं आप बोलेंगे यह z को हम y की पावर में कर दें यानि y to the power z यह करने के बाद क्या आ जाना चाहिए आपको x मिल जाना चाहिए तो देखिए यहाँ पर जो log के form में information given थी उसको हमने exponent के form में convert कर दिया ऐसे कुछ convergence यहाँ पर दिये हुए चलिए इसको एक के करके देखा जाए कैसे convert करेंगे हम लोग इसमें पहला question यह कहा रहा है कि log 8 base 2 देखिए जो नीचे लिखा होता है वो base होता है और यह आपका इस number का हम base इस पे ले रहे है 2 पे ले रहे है यह आपका argument कहलाता है अब इधर वाला number हमें ढूंड़ा है कि आखिर क्या number होगा क्या तो आपको पता है कि इधर वही number आएगा जिस number को अगर 2 की power में कर दें तो हमें 8 मिल जाना चाहिए हमें नहीं पता कि यह number है क्या हमने कह रखा है कि यह number मान लीजे कि X है हमने इस number को क्या मान रखा है X यानि कि अगर हम X को 2 की power में कर दें तो क्या मिलेगा हमें 8 तो आप बोलेंगे कि 2 to the power X is equal to हमें मिलना चाहिए 8 2 to the power X कितना मिलना चाहिए 8 इसको हम लेख सकते हैं further 2 to the power 3 अब देखिए दोनों तरफ base common है 2 और यहां भी 2 जब भी base common होता है तो power को हम equate कर सकते हैं यानि कि आपको मिल गया X is equal to 3 X is equal to क्या आपको मिल गया 3 तो आप इसको लिख सकते हैं X is equal to 3 अब इसको exponent form में लिखना है तो exponent form में easy है लिखना base देखिए change नहीं होता न तो exponent के case में base change होता है न तो log के case में base change होता है आप यहां से देख सकते हैं आप बोलेंगे देखिए log के form में यह information लिखी थी यहां पी base B था जब exponent के form में किया तब भी वहां पे base B ही है सिर्फ हो क्या रहा है कि जो power है वो right in side में चलिए आ रही है दूसरे side में चलिए आ रही है तो आप बोलेंगे कि यहां पे करेंगे कि आप base तो वही रहेगा तो देखिए इसको अगर हम यहां से लिखना चाहें exponent के form में तो चलिए exponent के form में हम इसी information को लिख रहे हैं आप बोलेंगे base वही रहेगा 2 और इस 2 की power अगर यह हम number कर दें 3 तो हमें क्या मिल जाना चाहिए यह argument मिल जाना चाहिए 8 आप इसको generalize करके यह भी लिख सकते हैं अगर हम चलि हमने मालिया कि base जो अपना base है base को हम capital B से represent करें कुछ देर के लिए जो आपका argument है argument को हमने कहा दिया capital A से represent कर रहा है साथ ही साथ यह आपका base यह आपका argument यह आपकी जो value है value of log इसको हम V से represent कर रहा है यान्नि कि value value of log इसको हमने किस से represent कर रखा है V से तो देखिए log के form में अगर information given है उसको मैं exponent के form में convert करना है तो आप simple यह बोलेंगे कि B to the power sorry argument is equals to आप ऐसा लिखेंगे कि argument is equals to B to the power जो भी value of log होगी वो यहनि A is equals to B to the power V देखिए सिर्फ हमने यह symbolic form में लिख रखा है आप लोगों को समझाने के लिए अब यहाँ पे भी आप वही कर सकते है argument कितना था 8 तो आप बोलेंगे argument यहाँ पे है argument is equals to यहाँ यहाँ पे ऐसा नंबर आना चाहिए हमने मान लिया X कि उस नंबर को अगर हम 64 के पावर में raise करें तो value कितनी मिलनी चाहिए 1 by 2 1 by 2 कहने का मतलब क्या है आप बोलेंगे 1 by 2 का मतलब है 2 to the power minus 1 2 को उपर लेके जाएंगे हमने बदा रखा है कि जो power होता है प्लस का माइनस माइनस का प्लस हो जाता है तो यहाँ पे देखिए आप बोलेंगे 64 यह जो base है इसके power में अगर हम इसको कर दें यानि 64 to the power x तो हमें क्या मिलना चाहिए argument मिलना चाहिए 1 upon 2 1 upon 2 मतलब 2 to the power minus 1 अब 64 का power कितना हो जाएगा 64 इसको हम 2 के form में अगर लिखना चाहिए तो आप लिखेंगे 2 to the power इसको हम लिख सकते है 6 और यहाँ पे x दिया हुआ है is equal to 2 to the power minus 1 which implies यह 2 to the power 6x हो गया और यहाँ पे 2 to the power minus 1 हो गया base यहाँ पे common है 2 और 2 तो हम कह सकते हैं कि 6x यह होगा it will be equal to minus 1 तो x किसके बराबर हो जाएगा minus 1 upon 6 के बराबर तो आप बोलेंगे जहाँ पे आगया minus 1 upon 6 अब इसको हमें exponent के form में लिखना है देखो log के form में थो हमने लिख रखा है log के form में थो हमने लिख दिया कि log 1 upon 2 base 64 is equal to minus 1 upon 6 होगा x की value हम लोग calculate कर चुके हैं इसे को exponent के form में लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे argument is equal to base to the power जो value निकल के आ रही है तो आप लिखेंगे argument यहाँ पर कितना है argument यहाँ पर 1 upon 2 है तो 1 upon 2 is equal to आप लिखेंगे 1 upon 2 is equal to base कितना है 64 तो 64 to the power जो भी value निकल के आ यह minus 1 upon 6 तो होजाएगा minus 1 upon 6 जो हमने लिख दिया हाँ पर इस question पर आते हैं सारे के सारे questions बिलकुल आसान है इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए आप बोलेंगे चलिए मान लिया कि ये भी किसके बराबर है x के बराबर है इसको भी हमने किसके बराबर मान लिया x के बराबर तो चलिए आप बोलेंगे कि 5 to the power x किसके बराबर होना चाहिए 25 के बराबर होना चाहिए इसको हम उपर यहीं पे solve कर दे रहे है आप बोलेंगे 5 to the power x is equal to 25 के बराबर होना चाहिए 25 को हम लिख सकते है 5 का square यानि दोनों तरफ base common हो गया 5 5 यानि कि x को power को हम equate कर सकते है x is equal to 2 x की value हमने 2 निकाल ली यानि यह आगया यहां पे 2 अब दिखें यह तो log के form में हमने लिख दिया इसको log 25 base 5 is equal to 2 लेकिन इसको exponent के form में लिखें तो कैसे लिखेंगे आप बोलें कि base to the power जो value होगी वो argument के बराबर होती है argument यहाँ पे 25 then 25 is equal to base के 5 तो दिबाओ और यह क्या होगी आपका value जो है 2 और आप देख भी सकते हैं जहां से verify भी कर सकते हैं कि 5 का square कितना होता है 25 के बराबर यानि कि 5 का square 25 कहें या फिर आप यह बोलें कि log 25 base 5 is equal to 2 दोनों का मतलब से में सिर्फ हमने एकी information को दो तरीके से लिख रखा है बाकि इसमें कुछ खास चीज नहीं की गई है अब देखिए आपके मन में सवाल आता होगा रहे जब एकी information को दो तरीके से लिखना ही था तो फिर यह log के form में complicated करके क्यों लिखा गया यह information आसान थी कि 5 is square to 25 इसको इस form में लिखने क्या जरूरत थी कि log 25 base 5 is equal to 2 देखिए log जो होता है आपके calculations को आसान कर देता है अब किस form में calculation को आसान करता है log multiplication को addition में convert कर देता है और जो divisions होते हैं उनको subtraction में convert कर देता है अब आपको पता हुआ common sense की बात है कि add करना चीज़ों को multiply करने comparison में जएदा simple है वैसे subtract करना division करने से भी simple है इसलिए log का use किया जाता है चलिए इस पे आते हैं लोग log 5 base 25 log 5 हो गया base 25 is equal to हमने मान लिया कोई number है x x मतलब यह value of the log इस log की value अब आप बोलेंगे कि यानि कि 25 का power अगर x करें तो हमें argument मिलना चीए 5 तो चलिए 25 to the power x is equal to argument हो गया 5 इसको हम लिख सकते हैं 5 का square इसको क्या लिख सकते हैं 5 square यानि 5 square हमने लिख रखा है और यह बाहर x पढ़ा हुआ है is equal to 5 to the power 1 which implies इधर देखिए 5 का power हो गया 2 और यह x यानि 2x power multiply हो जाते हैं तो 5 to the power 2 x is equal to 5 to the power 1 5 5 base common है it means 2 x is equal to 1 which implies x is equal to 1 upon 2 यानि इसकी value हमने निकाल ली 1 upon 2 अब इसको exponent के form में easily हम लिख सकते हैं exponent के form में कैसे लिखेंगे आप आप बोलें कुछ नहीं simple तो है अब argument is equal to base to the power जो भी value निकल के आती है तो argument आपका कितना है 5 तो आप बोलेंगे 5 is equal to base कितना था 25 25 और जो value निकल के यह 1 upon 2 तो यह इसके power में चला जाएगा तो यह exponent के form है तो आपने देखा कि यह जो form है हमने exponent के form में लिख रखा है यहने कि यह जो log के form को हमने क्या कर दिया exponent के form में convert किया तो यह बना ऐसे ही यहाँ पे दिखिए यह exponent का form है इसी log को हमने exponent के form में लिख दिया जहां पर भी हमें वही काम किया log 1 upon 2 base 64 is equal to minus 1 upon 6 था इसको हमने जब exponent के form में लिखा तो यह निकल के आया जस्ट ऐसे हमने यहां पर भी कर दिया exponent के form में हमने लिखा तो यह चीज निकल के आई log के form में कैसे इसी information को हमने लिखा था कि log 5 base 25 is equal to 1 upon 2 अब देखिए यह question है इस question को अभी इसको हम direct कर दे रहे है आप बोलेंगे 3 का हम कौँसा power यहां पर जो number आएगा वो ऐसा number होगा कि जिसको हम 3 के power में करें तो 9 आजए तो आप बोलेंगे 2 होना चीए क्योंकि 2 को अगर 3 के power में करें तो 9 आजएगा तो इसको हमने कर दिया 2 तो देखिए इस information को log के form में थो हमने लिख दिया अब इसी को exponent के form में लिखना है तो क्या exponent के form में लिखना तौफ है क्या नहीं अब बोलेंगे argument 9 is equals 2 जो अपना base है यह होगा base 3 और इसका जो power है यह जो value है यह power में आ जाएगी 2 तो यह हमने लिख दिया यहाँ पर इसको exponent के form में तो I think यह सब चीजें आपको समझ में आ रही होंगी log की बहुत सारी properties होती है उस properties को जानना बहुत जरूरी है अब इसके बाद हम लोग की properties पर आएंके अब देखिए log में एक बात और जो आपको ध्यान रखनी है कि base देखिए यहाँ पर हमने b ले रखा है जो आपको यूज करना है physics के अंदर बात या तो वो बेस ज्यादा तर आपको natural base देगा natural log या फिर आपको base 10 पर निकालना होता है क्योंकि base 10 की आपको values given होती है तो जो natural log होता है natural log के सास्ता जो log की properties है log की properties के बाद जो भी conversion होता है natural log का आप log with base 10 में उसको convert कर रहे हैं तो कैसे हम convert करें चलिए आए अब उसको देखते है